Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. Thumbnail में जैसा कि आपने देख ही लिया होगा, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं थर्टी परसेंट syllabus reduced के बारे में। जी हाँ, ये हंड्रेड परसेंट श्योर खबर है कि MP board ने थर्टी परसेंट syllabus reduce कर दिया है, यानी कि आपको अब कम पढ़ना पड़ेगा। गाइस, ये बहुत ही अच्छी खबर है। अगर आपको अभी भी झूठा लग रहा होगा तो ये खबर झूठी नहीं है, ये खबर बिल्कुल सही है कि MP board ने थर्टी परसेंट syllabus reduce कर दिया है। अभी थर्टी परसेंट में क्या क्या इंक्लूडेड है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो गाइस, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। जिन दोस्तों को आपको नहीं पता है उनको भी शेयर करो गाइस, क्योंकि आपका बहुत ज़्यादा वर्कलोड कम हो चुका है। थर्टी परसेंट syllabus आपका कम हो चुका है। कौन कौन से चैप्टर आपके हर एक सब्जेक्ट में से कम हुए हैं उसको मैं इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ। अगर आपको जो न्यूज़ झूठ लग रही होगी तो आप M P B S C N I C dot in यानी जो MP board की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। MP board की ऑफिशियल वेबसाइट है, मैंने भी वहीं से देखा था। और वहाँ से जो मैंने पीडीएफ डाउनलोड करी है, जो syllabus रिड्यूस्ड का जो ऑर्डर है और जो जो चैप्टर रिड्यूस हो चुके हैं उसकी वहाँ पे एक पीडीएफ अवेलेबल है, वो मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर चुका हूँ। उसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वो पीडीएफ जाके नीचे से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब आपके पास बहुत अच्छा मौका है गाइस, बहुत अच्छी तरीके से तैयारी कर लो, because thirty percent syllabus आपका रिड्यूस हो चुका है। बहुत अच्छा मौका है अच्छा स्कोर करने का, बहुत अच्छा चांस है, अच्छे से अच्छा आप प्रिपेयर करो। बाकी हमारे चैनल पे आपको सब कुछ अवेलेबल किया जाएगा। सो, अब आप सोच रहे होंगे कि अगर थर्टी परसेंट syllabus reduce हो चुका है तो नया syllabus क्या है, तो इस वीडियो में आपको नया syllabus अब आगे बताने वाला हूँ, तो बने रहो, पूरा वीडियो एंड तक देखना, बहुत ज़्यादा काम आने वाला है आपको ये वीडियो। तो सबसे पहले हम मैं आपको हर एक सब्जेक्ट वाइज न्यू syllabus बताने वाला हूँ कि कौन कौन से चैप्टर आपके रिड्यूस हो चुके हैं आपके पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स में से। सबसे पहले हिंदी से स्टार्ट करते हैं। जो हिंदी में आपके ट्वेंटी वन चैप्टर्स थे गाइस, अब उसमें से फोर चैप्टर्स रिड्यूस हो चुके हैं। जी हाँ, ट्वेंटी वन में से आपको फोर चैप्टर माइनस कर दिए गए हैं। ओके, तो अब आपको बचे हुए चैप्टर से पढ़ना है। कौन कौन से चैप्टर हट चुके हैं उनके नाम ये दिए गए हैं। पहला रहीमन विलास, ये कि एक पोएम है, ये हट चुकी है। और जागो फिर एक बार हट चुके हैं, नरसिंह नारायण हट चुके हैं, तीन बच्चे, ये चैप्टर हट चुके हैं। इनको आपको पढ़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, सही सुना, इनको बिल्कुल नहीं पढ़ना है। ये चैप्टर आपके एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। यानी ट्वेंटी वन में से ये चार को आपको रिड्यूस कर देना है और बाकी के चैप्टर्स अच्छे से पढ़ना है, क्योंकि उन्हीं से अब पूछा जाने वाला है गाइस। इनको हटा दिया है यानी उनसे क्वेश्चंस बढ़ेंगे। ये syllabus reduce हुआ है, इसका बहुत ज़्यादा असर पड़ने वाला है आपके ब्लूप्रिंट और पेपर पे, because इन सारे चैप्टर्स को मिला के आपका हंड्रेड परसेंट पेपर बनता था। अब इसमें से ये थर्टी परसेंट चैप्टर माइनस हो चुके हैं, यानी जो अब आपका पेपर आने वाला है इन चैप्टर्स के बिना है। वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है पर पूरी देखना गाइस, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ आपको इस वीडियो में। ये थे चार चैप्टर जो हिंदी रिड्यूस हो चुके हैं। अब आगे बात करते हैं हम इंग्लिश के बारे में कि इंग्लिश का क्या क्या रिड्यूस हुआ है। तो इंग्लिश में गाइस आठ चैप्टर, जी हाँ आठ चैप्टर इंग्लिश में रिड्यूस हो गए हैं, जो कि बहुत बड़ी बात है। इंग्लिश में भी आपको ट्वेंटी वन चैप्टर्स थे, इसमें से आठ चैप्टर अब आपको नहीं पढ़ना है, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। तो कौन कौन से चैप्टर है देख लीजिए। ड्रीम चिल्ड्रंस है, हम ड्रीम चिल्ड्रंस है, if the well goes dry है, pray for my daughter, the umbrella moral, last ride together और बाकी के आप चैप्टर देख सकते हैं। Swami and his friends, guys ये चैप्टर ये बहुत ज़्यादा नंबर कैरी करता था आपके इंग्लिश के पेपर में, बहुत ही ज़्यादा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखता था ये चैप्टर। ये चैप्टर हट चुका है, यानी आपका बाकी चैप्टर से क्वेश्चन, नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ने वाले हैं पेपर में। मैं रिपीट कर रहा हूँ बार बार इस बात को। स्वामी एंड हिज फ्रेंड्स, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रोवाइड, प्रोवाइड करे हैं, उसमें आप देख सकते हैं स्वामी एंड हिज फ्रेंड्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं, लगभग दस मार्क के क्वेश्चन आते हैं स्वामी एंड हिज फ्रेंड्स से। अब ये चैप्टर हट चुका है, तो अब ये जो दस मार्क्स के क्वेश्चन है वो बाकी चैप्टर्स पे शिफ्ट हो चुके हैं, यानी बाकी चैप्टर्स को आपको ध्यान से पढ़ना होगा। सिल्वर बॉक्स भी बहुत अच्छा है, एक ड्रामा है, इसको भी आपको अब नहीं पढ़ने की ज़रूरत, बाकी चैप्टर्स पे ध्यान दीजिए। अब बात करते हैं फिजिक्स के बारे में। गाइस फिजिक्स सबकी टेंशन बना हुआ था, अब देख लो फिजिक्स में भी थर्टी परसेंट चीज़ें कम हो चुकी है। बहुत अच्छी बात है जिनको फिजिक्स से डर लगता है उनके लिए। और जो कौन कौन से chapter guys, magnetism and matter, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स यहाँ से हट चुके हैं guys. Magnetism and matter, ray optics हट चुका है, एटम्स, एटम्स एंड न्यूक्लियाई नहीं हटा है, एटम न्यूक्लियाई बस हटा है, एटम्स आपके इसमें है अभी भी चैप्टर, ये बात को ध्यान रखना है। Ray optics guys, ray optics हट चुका है। रे ऑप्टिक्स, जो रे ऑप्टिक्स चैप्टर है आपका, ये तेरह नंबर कैरी कर रहा रहता है। हमारी जब एग्जाम हुई थी गाइज, रे ऑप्टिक्स से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते थे, कंफर्म तेरह नंबर का आता था गाइज रे ऑप्टिक्स से। अब ये चैप्टर हट चुका है, यानी रे ऑप्टिक्स और इंस्ट्रूमेंटल यानी वेव ऑप्टिक्स मिला के तेरह नंबर का आता था, अब ये हट चुका है। तो गाइज देखना है कि ब्लू प्रिंट पे कितना फ़र्क पड़ता है, कौन से चैप्टर से नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ेंगे। मैग्नेटिज्म से भी गाइज पाँच नंबर का पूछा जाता था, वो भी हट चुका है। एटम्स एंड न्यूक्लियाई से दस नंबर का पूछा जाता था, वो भी हट चुका है। तो अब देखना है कि कौन से चैप्टर में नंबर ऑफ क्वेश्चन बढ़ेंगे, यानी ब्लू प्रिंट का हमें वेट करना पड़ेगा। जैसे ही नई ब्लू प्रिंट आती है मैं आपको अपडेट कर दूंगा, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करो गाइस, क्योंकि सबकी हेल्प होना ज़रूरी है। और ये बात जल्दी से जल्दी समझ लो और बाकी चैप्टर्स पे टाइम दो। इन सारे चैप्टर्स पे आपको अपना टाइम वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि आपके syllabus से हट चुके हैं गाइस। ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे चैप्टर्स पे फोकस करो, इनको भूल जाओ अब, अब ये नहीं आने वाला आपके पेपर में। अब बात करते हैं केमिस्ट्री की। तो केमिस्ट्री में गाइस दो ही चैप्टर हटे और एकदम बेकार से चैप्टर है, छोटे से चैप्टर थे, ज़्यादा से ज़्यादा दो दो नंबर का पूछा जाता था इन दोनों चैप्टर से। आइसोलेशन ऑफ एलिमेंट, मेटलर्जी यानी कि और पॉलीमर्स बहुत ही घटिया चैप्टर है दोनों, इन दोनों को आपको नहीं पढ़ना है। केमिस्ट्री के syllabus पे कुछ ज़्यादा reduce नहीं हुआ है गाइस। फिजिक्स बहुत ज़्यादा reduce कर दिया है इन्होंने और इंग्लिश बहुत ज़्यादा reduce कर दिया है और केमिस्ट्री मॉडरेट किया है गाइस। देखो केमिस्ट्री में बहुत, बहुत ही एकदम माइनर से चैप्टर reduce करे हैं, तो केमिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। पहले भी बोला है मैंने, केमिस्ट्री टफ आती है और केमिस्ट्री आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। अब बात करते हैं बायोलॉजी के बारे में। तो गाइस बायोलॉजी में आपके तीन चैप्टर reduce हुए हैं। एक चैप्टर नंबर नाइन यहाँ हिंदी में दिया है आपको, अगर आपके एन सी ई आर टी की बुक में चार तीनों चैप्टर के नाम मिल जाएंगे।
Chapter number sixteen, chapter number fourteen और चैप्टर नंबर नाइन आपका reduce हो चुका है बायोलॉजी से, इनको आपको नहीं पढ़ना है। और मैथमेटिक्स की बात करें तो गाइस मैथमेटिक्स में भी ये दो चैप्टर reduce हो चुके हैं। मुझे इनका वेटेज कुछ नहीं पता क्योंकि मैं बायोलॉजी का स्टूडेंट था, तो आप देख लो मैथमेटिक्स से भी ये दो चैप्टर reduce हो चुके हैं। और जो मैंने पीडीएफ जो बनाई हुई है, ये जो मैंने आपको दिखाई एक पीडीएफ की फ़ोटो है, जो ऑफिशियल पीडीएफ है, जो मैंने MP BOARD की ऑफिशियल साइट से डाउनलोड करी है, वो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन दे दी है, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। वो पीडीएफ ओरिजिनल है, अगर आप चाहें तो ऑफिशियल वेबसाइट पे भी जाके देख सकते हैं। गाइस ये न्यूज़ फेक नहीं है, आपका थर्टी परसेंट syllabus reduce हो चुका है। बहुत अच्छी बात है आपके लिए, आपको कम पढ़ना पड़ेगा और अभी भी आपके पास टाइम है, अच्छी प्रिपरेशन कर लो, बहुत अच्छा आप नंबर लेके आ सकते हो। ब्लू प्रिंट पे गाइस बहुत अच्छा खासा आपको इफेक्ट देखने मिलेगा syllabus रिड्यूशन के कारण, बिकॉज बड़े बड़े चैप्टर्स हट चुके हैं, ऑप्टिक्स हट चुका है जो तेरह नंबर लेके बैठ बैठता था। इंग्लिश हिंदी में आपने देखा बहुत सारे चैप्टर हट चुके हैं, तो ब्लू प्रिंट आपकी पूरी तरह डिस्टर्ब होने वाली है। जैसे नई ब्लू प्रिंट आती है मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा, बने रहो इस चैनल पे। वो पीडीएफ की लिंक मैंने डाल दी है डिस्क्रिप्शन में। अगर वीडियो पसंद आएगा इस तो लाइक करो, आपके लिए बहुत मेहनत करता हूँ मैं, इसी की तरह के वीडियोज़ आपके लिए लाता रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब करो, ज़्यादा से ज़्यादा गाइस शेयर करो, जितना आप शेयर करोगे उतना ही आपके फ्रेंड्स का भी बेनिफिट होगा। सबको पता रहना चाहिए खबर, आपको अपडेट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आपके थर्टी परसेंट syllabus reduce हो चुका है, अब आपको ज़्यादा नहीं पढ़ना है और टाइम अच्छा है, कम पढ़ो पर इफेक्टिव पढ़ो। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो जो चैप्टर है मैं सब प्रोवाइड करूँगा आपको। चैनल पे बने रहो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Guys thank you for watching, मिलते हुए आपसे अगली वीडियो में।